Hi students, I am Deepak Rajori, welcome to my channel Focus Classes, students, आज का जो question है बहुत important है, इसमें दिया है, if x plus y equal to 10, and under root में x upon y, plus under root में y upon x equal to 10 upon 3, then find the value of x y, तो यहाँ पर हम लोगों को 2 equations दे रखी हैं, और इन दौनों equations की help से हम लोगों को x y की value निकालनी है, ठीक है, तो चलिए start करते हैं, एक बार लिख लेते ह So first equation हम लोगों को जो दे रखी है, वो क्या है, x plus y equal to 10, माल लेते हैं, equation number 1 है, और जो दूसरी equation है, वो क्या है, under root में x upon y है, फिर under root में y upon x है, and this is equal to 10 upon 3, और इसको name दे देते हैं, equation number 2, चीक है, अब हम लोग question को आगे बढ़ा रहा है, equation number 2 से, तो एक बार लिख लेते हैं, क root में y upon x equal to 10 upon 3, ऐसा दिया है हम लोगों को, ठीक है, right, कभी भी जब ऐसा होता है, कि दो numbers हैं, और वो same radical sign में हैं, और वो divide कर रहा है, तब हम लोग उसको क्या लिख सकते हैं, वही radical sign लगाएं, और दौनों numbers को division की form में ऐसे लिखा जा सकता है, ठीक है, तो इस form में होता है, तो हम लोग इस form में लिख सकते हैं, जब यह form है, तो हम लोग इस form में भी change कर सकते हैं उसको, ठीक है, तो यही rule हम लोग यहाँ पर लगाएं, और तब क्या लिख सकते हैं इसको, root x upon root y plus, इसको लिख दे हम लोग root y upon root x equal to 10 upon 3, अब क्या करें, दोनों का LCM ले ले लेते हैं LCM दोनों का कितना हैगा, under root x into under root y, ठीक है, अब देखो root y यहाँ भी है, root y यहाँ भी है, क्या extra factor है, root x ना, तो root x का multiply होगा, इसके numerator यानी की root x के साथ में, तो root x और root x का multiply करेंगे, तो क्या हो जाएगा, x, plus का sign है, root x यहाँ पर है, root x यहाँ भी है, क्या extra factor है, root y ना, तो root y का multiply करेंगे, इसके numerator यानी की, root y के साथ में, तो root y और root y का multiply किया, तो क्या हो गया, y, and this equal to 10 upon 3, as it is, लेके चल रहा है, अगेन हम लोग देखें, x plus y, x plus y की तो value जानते हैं न, y equation number 1, क्या रख सकते हैं, इसके place पे, 10 रख दें, equation number 1 से, ठीक है, तो यहाँ पर आपने रखा 10 upon, यहाँ पर क्या देख रहा है, root x और root y है, तो again हम लोग आते हैं, कभी भी दो numbers हैं, वो same radical sign में होते हैं, और आपस में multiply करते हैं, तो क्या करते हैं हम लोग, वही radical sign लगाए, और दौनों radicals का product करते हैं, चीक है, so a भी हो जाएगा, again इसको क्या लिख सकते हैं, य and this equal to 10 upon 3, अभी क्या करें, cross multiply कर देते हैं, so cross multiply किया, तो क्या हो गया, under root x, y और 10 का multiply करेंगे, तो 10 into under root x, y equal to 3 into 10, अब देखो 10 इधर भी है, 10 इधर भी है, cancel कर दिया हम लोगों ने, so क्या रहा, under root x, y equal to 3, बढ़ हम लोगों को किस की value निकालनी है, हमें तो x, y की value निकालन है, इसका मतलब यह root sign हटाना है, और हटेगा कब, जब हम लोग दोनों sides का square करने, so squaring both the sides, therefore, इसको लिख सकते हैं, तब under root x, y और इसका square किया, और इसका भी square करते हैं, side का, so जब इसको square करेंगे, तो root sign हट जाएगा, और क्या रह जाएगा, x, y equal to 3 के square करेंगे, तो 9, और यही हम लोगों को find करना था, x, y की value find करनी दीना, तो कितनी है, 9 है, right, so यह answer है हम लोगों का, I hope students question आपको समझ आ गया होगा, अगर ऐसा है तो please video को like करते है, channel को subscribe करने, और बाकी की questions के लिए आप मेरी playlist में चले जाएगे, इस तरह के बहुत सारे questions मैंने already upload किये हैं, फिर स आता हूं, एक नए question, एक नए concept के साथ में, till then keep learning and thank you for watching this video.